हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप तैयारी भी कर रहे होंगे। लेकिन जैसा कि मैंने आपको पिछले video में बताया था कि अगले video में मैं आपको 11th class के course के बारे में बताऊंगा, सिलेबस के बारे में बताऊंगा कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, और मैं थोड़ा सा हिंट आपको आपकी 12th class के लिए भी यहाँ पर आज देने वाला हूँ। इस video में हम जानने वाले हैं कि अब हम क्या पढ़ेंगे और क्या नहीं पढ़ेंगे। देखिए, एक तो पहली बात ये कि पूरे के पूरे इंडिया में वन कंट्री वन बोर्ड का नियम लागू हो चुका है, जिसकी वजह से अब आप UP board में भी एनसीईआरटी की बुक्स ही पढ़ेंगे। अब एनसीईआरटी की बुक्स पढ़ने का मतलब है कि जो आप पहले से UP board में अंग्रेजी पढ़ते हुए आ रहे थे, अब वैसा कुछ नहीं होगा। ना ही आप वो किताबें पढ़ेंगे पहले वाली, ना ही आपका वो एग्ज़ाम का पैटर्न होने वाला है पहले वाला। अब आपके लिए सब कुछ बदला हुआ है। तो हम एग्ज़ाम पर भी डिस्कस करेंगे कि कैसा आपका एग्ज़ाम आएगा, किस तरीके से आप करेंगे। फ़िलहाल आप जो बुक करने वाले हैं वो एनसीईआरटी की बुक है। और जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया में 2020 के लगते के साथ ही कोरोना पेंडेमिक फैल गया। हालांकि फैला तो वो धीरे-धीरे, लेकिन चूंकि ये एक छूत की बीमारी है, छूने से फैल रही है, जिसकी वजह से आ, सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा का पूरा ध्यान रखना ज़रूरी होता है। और इन्हीं चीज़ों के मद्देनज़र आपके जो स्कूल हैं वो नहीं खुले, जिसकी वजह से आपकी जो एजुकेशन है वो नहीं हो पाई। अब एजुकेशन ना होने की वजह से बोर्ड ने क्या किया, बोर्ड ने एक रूल निकाला और उस रूल के तहत ये क्या कर रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन के चलते आपका तीस परसेंट जो सिलेबस है वो इस सेशन में डिलीट किया जा रहा है। वो केवल इस सेशन के लिए, मतलब जब तक आपके जो कॉलेज या स्कूल्स हैं वो पूरी तरीके से रीओपन नहीं हो जाएंगे तब तक वो इस तरीके से आपने देखना है। अब देखिए, आपके लिए तो किताब भी नहीं है तो आपको ये भी नहीं पता होगा कि क्या हटा क्या गया, तो मैं आपको यहाँ पर ये बता देता हूँ। देखिए, आप जो किताबें पढ़ने वाले हैं उन किताबों के नाम भी बदले हुए हैं आप लोगों के लिए, वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। तो टेक्स्ट बुक में आपका क्या ख़त्म हुआ है, आपका प्रोज में से सेक्शन ख़त्म हुआ है, तीन चैप्टर ख़त्म हुए हैं, the Browning version, the adventure और तीसरा सिल्क रोड, ये तीन ख़त्म हुए हैं आपके। इसके बाद आपकी एक पोएम ख़त्म हुई है पोइट्री में से, जिसका नाम है फादर टू सन, ठीक। अब इसके बाद सप्लीमेंट्री रीडर भी एक सेक्शन आपका आता है जो टेक्स्ट बुक में ही आता है। आ, इसमें से क्या ख़त्म हुआ है, इसमें से आपका एक the Ghat of the only word ख़त्म हुआ है, बर्थ ख़त्म हुआ है, the tale of melon city ये ख़त्म हुआ है, ओके। इसके बाद आपका बचा सेवेंटी परसेंट। अब वो जो सेवेंटी परसेंट है वो क्या है, चलिए उसको डिस्कस कर लेते हैं। देखिए गाइस, आपका जो सिलेबस कम किया गया है, अंक नहीं, तो इसलिए आपके पास अब चांस है बहुत अच्छे मार्क्स बनाने का, क्योंकि तीस परसेंट कम पढ़ना पड़ेगा, मार्क्स उतने ही हैं, तो गोल्डन चांस है, क्यों ना अच्छे तरीके से पढ़ा जाए।
ठीक है, अब क्या है यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये है सेक्शन ए देखेंगे रीडिंग में पहले आपने क्या आएगा, क्वेश्चंस का पैटर्न दे रखा है स्टूडेंट्स, ये किस तरीके से आपको क्वेश्चंस आने वाले हैं, किस सेक्शन से कितने क्वेश्चंस आएंगे और वो हमें कैसे अटेम्प्ट करने हैं। तो अब चूंकि आपका पूरा का पूरा एग्ज़ाम बदल गया है, पूरा का पूरा पैटर्न बदल गया है, कोर्स बदल गया है, तो सबसे पहले आपको आएगा एक, एक बहुत बड़ा पैसेज आपको आता है, उस पैसेज को आपको पढ़ना होता है, पढ़ के उसमें से आपको एग्ज़ाम मतलब क्वेश्चंस के आंसर निकालने होते हैं। और ये क्वेश्चंस के आंसर्स आप ऐसे नहीं कर सकते हैं, एक तो ये रटे रटाए आंसर नहीं होते हैं क्योंकि हमें नहीं पता कौन सा पैसेज वो लोग देने वाले हैं। दूसरा, सारे के सारे आंसर आप पैसेज में से भी नहीं निकाल सकते हैं। करना क्या होता है, आपको पैसेज की रीडिंग प्लस अपनी अंडरस्टैंडिंग, इन दोनों को ज्वाइन कर कर ही आंसर बनाना होता है। हुँ? इसके लिए आप लोगों की जो आ, मतलब ट्रांसलेशन वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। ट्रांसलेशन पे हमारे video बनेंगे। कुछ पहले वीडियोस थे, मैंने वो सब डिलीट करने का सोचा है। मैं नई तरीके से आप लोगों को पढ़ाऊंगा, बिल्कुल एक डेडिकेटेड टीचर की तरह आप लोगों का सारा का सारा कोर्स कराऊंगा, पूरा फ्री कोर्स होगा। तो आप बस देखते रहिएगा, ट्यूशन क्लासेस की तरह आपका चलता रहेगा जैसे आप रोज़ पढ़ते हैं ना। एक निश्चित समय बना लीजिए कि मुझे इस वक्त अंग्रेजी का ट्यूशन यूट्यूब पर हमारे Xpert Notes से लेना है, तो उस वक्त हम लेंगे ही, ठीक है। और उसके बाद बस जैसा मैं बताते जाऊं वैसा करते जाइए, थोड़ा एक्स्ट्रा कीजिए, फिर हम देखते हैं कि कैसे हम लोग 90% को क्रॉस नहीं करते हैं। हुँ? अब देखते हैं आगे क्या होगा बच्चों। दूसरा भी सेक्शन है, ये जो आपका पैसेज आने वाला है, पैसेज में क्या होगा, तीन सॉरी तीन शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे और वो तीन नंबर के होंगे, तीन तीन नौ नंबर के ये शॉर्ट क्वेश्चंस हो जाते हैं। ये जो शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं ना स्टूडेंट्स, ये तीस तीस वर्ड के होते हैं। तीस वर्ड से ऐसा है, एनसीईआरटी के जब आप आंसर दोगे तो उसमें ऐसा नहीं है कि तीस की जगह पचास वर्ड लिख दो ज़्यादा नंबर के लिए, नो, आपको एक्यूरेट लिखना है। थोड़ा बहुत वर्ड ऊपर नीचे हो जाए चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक्यूरेसी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है आपसे पूछा कि भाई दिल्ली कहाँ स्थित, और आपने कहने लगे कि भाई बांग्लादेश जो है वो एक बहुत बढ़िया देश है और फलाना ढिमकाना, या आप ये कहने लगे कि जी पश्चिम बंगाल जो है वो इंडिया का एक राज्य है जो कि समुद्र के तट पर है। अब इस तरीके से कोई भी आप मतलब पूछें कुछ और जवाब कुछ देने लगें तो उसका कोई सेंस नहीं बनता है ना, तो उसमें फिर आपको नंबर नहीं मिलते हैं। तो इसलिए समझ के, सोच समझ के बिल्कुल एक्यूरेटली उससे जुड़ा हुआ आंसर आप दें, थोड़ा बहुत चल सकता है। इसके बाद आपको डेढ़ डेढ़ नंबर के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है जी।
वोकेबलरी से दो, तो तीन नंबर के ये बन जाएंगे। इस तरीके से नौ तीन बारह, पाँच क्वेश्चन आपको आने होंगे इसमें से। अब उसके बाद बी सेक्शन आपका राइटिंग का आता है। देखिए पहले आपकी राइटिंग में क्या आता था, पहले ग्रामर भी आती थी, है ना, और उसके बाद स्टोरी की राइटिंग होती थी, ऐसे की राइटिंग होती थी, तो कुछ वैसा ही है, थोड़ा ऐड हो गया है, ठीक है, और सेक्शन बट गया है। अब सेक्शन बट गया तो देखो बी सेक्शन आपका राइटिंग का आएगा, जिसमें से रिपोर्ट राइटिंग होगी या नोट मेकिंग होगी या फिर समरी होगी। ये तीन चीज़ों में से कोई भी एक आएगी, हमें तीनों चीज़ सीखनी पड़ेंगी। नोट मेकिंग एंड समरी कैसे लिखी जाती है और रिपोर्ट राइटिंग कैसे होती है, ठीक है। तो मैं बताऊंगा ये सारी चीज़ें, मैं आपको बिल्कुल क्लियर कराऊंगा। आपका जो ये लेटेस्ट कोर्स है इसी पर आधारित सारी चीज़ें होंगी और बहुत अच्छे तरीके से आपका कोर्स होगा। इसके बाद क्या है, एसे एंड आर्टिकल। देखिए पहले क्या होता था, केवल एसे आता था, अब एसे या फिर आर्टिकल दोनों में से कोई भी एक करने को आपको आएगा। आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें कि कोई एक चीज़ कर लें और दूसरी पर ध्यान ही ना दें। तीसरा, letter to the editor, business letter, complaint letters, ये तो पहले भी आते थे और अभी भी आएंगे। पैटर्न हमें चेंज करके इनका लिखना पड़ेगा, मैं बताऊंगा आपको सारी चीज़ें, डोंट वरी। अब आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, आगे सी सेक्शन है हमारा। सी सेक्शन जो होगा वो पूरा ग्रामर का होगा। देखो ऊपर ट्रांसलेशन से रिलेटेड हो गया राइटिंग वाला, और यहाँ जो रिलेशन है ये सीधा सीधा ग्रामर से है। ग्रामर और ट्रांसलेशन दो अलग अलग पार्ट होते हैं व्याकरण के, ओके। देखिए जनाब, अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर दस शॉर्ट क्वेश्चंस आने वाले हैं, दो नंबर का एक, बीस नंबर का सेक्शन। और स्टूडेंट्स ध्यान रखना, यहाँ पर आपको अच्छे तरीके से करना है। देखें, ten very short answer type questions on narration, यानी कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट, सिंथेसिस जो कि हम करते थे पहले, Transformation ये भी हम पहले करते थे, सिंटैक्स ये भी हम पहले करते थे, ईडियम्स एंड फ्रेजेस भी हम पहले करते थे, फ्रेजल वर्ब्स भी हम करते थे, synonyms, antonyms, one word substitution and homophones. कुछ ऐसा नहीं है जो हमने पहले नहीं किया, बट अब इनका जो तरीका बदल गया है, अब हमें इसको उसी तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर देखना कि कैसे आपके अच्छे मार्क्स इसमें बनते हैं, ठीक है। ऊपर भी जो था वो ट्रांसलेशन से रिलेटेड मैंने इसलिए बोला, देखिए जो बी सेक्शन था उसमें ट्रांसलेशन की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन वो टेक्निकल डिपार्टमेंट है। लेकिन यहाँ पर आपको पूरा पूरा हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन आएगा आठ अंक का, एट मार्क्स का, तो ये आपको करना ही है। और ये आपका ट्रांसलेशन पे आता है, ट्रांसलेशन से जुड़ा हुआ देखो कितना सारा काम आपका हो गया। हम्म? अब लिटरेचर से भी क्वेश्चन आएंगे, डी सेक्शन हमारा आएगा, जो हम लिटरेचर पढ़ेंगे वो चालीस मार्क्स का आएगा, ठीक है। देखते रहोगा इस क्या क्या हो रहा है, मतलब पहले आपको बारह मार्क्स का मिल रहा है, ये आपको एक पैसेज आएगा, फिर आपको 20 मार्क्स का रिपोर्ट राइटिंग में से और उसमें से मिल रहा है, ऐसे 10 नंबर का आने वाला है आपको, लेटर आपको 5 नंबर का आने वाला है, रिपोर्ट राइटिंग या फिर नोट मेकिंग आपको 5 नंबर के आने वाली है। उसके बाद आपको ग्रामर सेक्शन मिलता है जो कि टोटल 28 मार्क्स का है, और वो टोटल 28 मार्क्स का कुछ इस तरीके से 20 नंबर की आपकी ग्रामर और 8 नंबर की आपकी स्टोरी है। और अब जो आपका लिटरेचर का सेक्शन है वो 40 अंक का आपको मिलेगा, 40 मार्क्स। देख रहे हो गाइस, 40 मार्क्स का सेक्शन है आपका। अब देखें इसमें क्या है। तो आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसका नाम है हॉर्नबिल। ओके, हॉर्नबिल। अब हॉर्नबिल में जो चैप्टर नहीं आने थे ऊपर, प्रोज में जो नहीं आने थे, पोइट्री में जो नहीं आने थे, वो भी डिस्कस कर लिए हैं, और जो आने वाले हैं वो हम इस पेपर पैटर्न को समझने के बाद लास्ट में डिस्कस करेंगे। अभी हम क्या जान लेते हैं हॉर्नबिल में से आपको क्या आएगा करने के लिए। एक आपको लॉन्ग क्वेश्चन आएगा जो कि 7 अंक का होगा और 120 वर्ड की इसकी लेंथ होती है, जो कि एन सी ई आर टी के अनुसार तय की गई है, 120 वर्ड, ठीक है। वो करीब करीब डेढ़ पेज दो पेज के आसपास की लेंथ होती है, ठीक है। इसके बाद आपको दो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस करने के लिए आएंगे, 4 नंबर का एक। एक क्वेश्चन की लेंथ 30 से 40 वर्ड की रखना, उससे ज़्यादा मत रखना, थोड़ा बढ़ा भी देते हैं हल्का फुल्का, ज़्यादा नहीं, कुछ एक्स्ट्रा नहीं रखना है उसमें। जो पूछा जाए उसको अच्छे तरीके से डिस्क्राइब कर दो, बस ख़त्म बात। तो इस तरीके से 8 और 7 15 नंबर की आपकी प्रोज हो गई। अब पोइट्री सेक्शन में क्या होगा, 3 short answer type questions based on a given poetry extract. मतलब पोइट्री में क्या होगा, जो पोएम्स होंगी वो हमें ध्यान से पढ़नी होंगी और उसी पोएम में से ये लाइंस निकाल कर आपको देंगे और उन लाइंस पर आपको क्वेश्चंस पूछेंगे और आपको वो आंसर देने हैं। देखो जैसा कि आप पहले कभी देखते थे ना, जब आप छठी सातवीं आठवीं में थे, उसी तरीके के क्वेश्चंस ये बनेंगे। इनफैक्ट हाई स्कूल में भी ऐसा होता था। और एक सेंट्रल आइडिया आपको 4 नंबर का आएगा करने के लिए, सेंट्रल आइडिया भी हम अच्छे से आपको कराएंगे, ठीक। इसके बाद क्या है, तीसरा जो सेक्शन है ये अलग बुक है, सप्लीमेंट्री की बुक अलग है। हॉर्नबिल जो है उसमें पोइट्री और प्रोज दोनों आती हैं, और जो स्नैपशॉट है इसमें सप्लीमेंट्री रीडर आती है पूरी। सप्लीमेंट्री रीडर आप पढ़ा करते थे, आपने पढ़ी है, अ, हाई स्कूल तक, लेकिन अब आपको आगे भी पढ़नी होगी ये, और इसका नाम रखा गया है क्या, स्नैपशॉट। स्नैपशॉट से क्या आने वाला है आपको, एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन 7 मार्क्स और 2 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन चार चार के पंद्रह, पंद्रह की आएगी। तो 15 की प्रोज यानी कि आपको 2 लॉन्ग क्वेश्चन आने वाले हैं 7-7 नंबर के, ये क्लियर कर लीजिए एक तो, और आपको 4 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आने वाले हैं 4-4 नंबर के, चार चौक सोलह, सात दूनी चौदह, चौदह और सोलह कितना हो गया, चौदह और सोलह, चौदह दूनी अट्ठाईस और दो तीस, ठीक है, और 10 नंबर की पोइट्री 40, इस तरीके से ये होते हैं। समझ गए आप।
तो सेक्शन बहुत आसान है, हम क्वेश्चंस को टारगेट ही, अ, नंबर के हिसाब से करेंगे, नॉलेज के हिसाब से भी करेंगे। इसके बाद क्या है, प्रेस्क्राइब्ड कंटेंट, हॉर्नबिल में से देखें क्या आने वाला है, मतलब कि जो टेक्स्ट बुक मिलने वाली है आपको, इसमें आपको मिलेंगे पाँच चैप्टर। अब फिलहाल में क्या क्या मिलेगा, the portrait of a lady मिलेगा, we are not afraid to die if we can all be together, इसके बाद discovering Tut the saga continues, ये मिलेगा आपको। उसके बाद आपको क्या मिलने वाला है, लैंडस्केप ऑफ द सॉल। इसके बाद आपको मिलने वाला है the ailing planet, the green movements rule. Okay, अच्छा, अब आपके लिए फ़ायदे की बात क्या है, पहले क्या होता था जब आप इलेवेंथ में आते थे तो आपको एक्सप्लेनेशन करने को मिलता था, लेकिन अभी आपका एक्सप्लेनेशन नहीं मिलने वाला है। तो हम टेक्स्ट जो पढ़ेंगे, टेक्स्ट पढ़ना तो देखिए हमेशा ही अच्छी चीज़ होती है, लेकिन मैं आपको इन सब की समरी पढ़ाऊँगा, दिमाग में समरी सेट करूँगा और फिर हम उसके आधार पर इनके क्वेश्चंस को भी टैकल करेंगे, क्योंकि हमें पता है प्रोज सेक्शन से एक लॉन्ग क्वेश्चन आना है और स्नैपशॉट से एक लॉन्ग क्वेश्चन आना है। हमें ये दो चीज़ें दिमाग में रखनी रखनी है। इसके बाद पोइट्री में हमें क्या मिलेगा पढ़ने के लिए, a photograph, the, uh, Lumberm's top, the voice of rain, the rain, और इसके बाद चाइल्डहुड। ये चार पोएम हमें पोइट्री में मिलेंगी जिसमें से दस अंक आने हैं। उसके बाद स्नैपशॉट जो कि सप्लीमेंट्री रीडर है, उसमें से आपको क्या मिलने वाला है, एक, अ, जो पहला चैप्टर मिलेगा the summer of the beautiful white horse, उसके बाद आपको मिलेगा द एड्रेस, उसके बाद रंगाज मैरिज, उसके बाद एल्बर्ट आइंस्टाइन एट स्कूल और फिर मदर्स डे। इनमें से आपको, अ, आठ और सात पंद्रह नंबर का मिलने वाला, मतलब पंद्रह नंबर की स्नैपशॉट और पंद्रह नंबर की आपकी प्रोज, तीस हो गए। पाँच और पाँच दस नंबर, तीस, दस चैप्टर तीस नंबर के हैं और पोइट्री के चार जो चैप्टर हैं ये आपको दस नंबर के मिलने वाले हैं। इस तरीके से होगा। और नीचे एक नोट भी दिया कि ग्रामर के लिए prescribe figure of speech are simile, metaphor, personification, hyperbole वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये तो वही है, अ, मतलब फिगर्स ऑफ स्पीच में अभी कोई भी इन्होंने ऐड नहीं किया है, लेकिन फिर भी हम देखेंगे, सीखेंगे कुछ। तो ये था हमारा पूरा का पूरा, अ, मतलब एक नज़र हमारे सिलेबस पे जो कि इलेवेंथ में पढ़ा जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ कि इंटरमीडिएट में क्या होगा। जिस तरीके से आप एन सी ई आर टी की बुक अब पढ़ रहे हैं, अब यही जो इलेवेंथ के स्टूडेंट्स इंटर में जाएँगे वो भी एन सी ई आर टी की बुक्स ही पढ़ेंगे, जिनमें आपको फ्लेमिंगो मिलेगी, है ना, और दूसरी बुक का नाम क्या है, फ्लेमिंगो, और, अ, देख के मैं आपको बता दूँगा, मुझे को भी देखना पड़ेगा, ठीक है। मतलब एन सी ई आर टी की बुक्स ही आपको मिलने वाली हैं। और हम क्या करेंगे, हम ये सारी की सारी न्यू कोर्स पर बेस्ड जो भी वीडियो होंगी वो सारी डालने वाले हैं। आपको केवल एक रूल बना लेना है कि हाँ मुझे इतने बजे सर की वीडियोस देखने हैं और मुझे तैयारी करनी है। क्यों करनी है? क्योंकि मुझे मार्क्स चाहिए। देखिए आपके पास गोल्डन चांस है। कोरोना ने किसी का लिया, किसी को दिया, दिमाग में डाल लेना, क्योंकि आपका कोर्स कम किया है, दैट मीन्स आपके पास गोल्डन चांस है बहुत अच्छे अंक प्राप्त करने का। तो चलिए अब मिलते हैं सीधा कोर्स की वीडियो में। Take care, stay home, stay safe. लेकिन घर रहने का मतलब ये नहीं है कि आप स्टडी ना करें स्टूडेंट्स, अच्छे से स्टडी कीजिएगा। और हाँ, ताकि आप लोग अच्छे से फील करते हैं, ट्यूशन वाली फीलिंग्स आपकी हों। आप देखिएगा प्लीज़ हमारे वीडियो के लास्ट में, मतलब कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने आपको लिंक दिया हुआ है। हमारा एक फेसबुक का पेज है और एक Telegram Channel है। आप Telegram Channel जो है उसको प्लीज़ से सब हमारे को सब्सक्राइब करें, मतलब हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा। अगर आपको कोई भी इश्यू होगा तो आप वहाँ पर सीधा डिस्कस कर सकते हैं। मैंने उसमें कुछ प्राइवेट नहीं किया हुआ है, कोई भी वहाँ पर डिस्कस कर सकता है। अच्छी अच्छी बातें आप जानें, अपने कोर्स से रिलेटेड बातें जानें, मैं आपको बताते रहूँगा। ठीक है, वहाँ पर हमारी एक किस्म से क्लास चल जाएगी। कोई भी नई चीज़ आने वाली होगी तो मैं वहाँ पर आपके साथ शेयर करूँगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.